हलो फ्रेंड्स तुड़े माइ टॉपिक इस कैश इस किंग बहुत बार आप सबने सुना हैं कि पैसा ही सही में राजा होता है मगर आज हम इस टॉपिक को पैक्टिकली समझेंगे कि बहुत ही सिंपल एक्जामपल मैं आपको समझाना चाहूंगा समझ लीजे है कि आप चौप कर रहे हैं आपको एक regular income मिल रही है उस income के अनदर से आप हर मेने बैंक के अंदर जाके 10,000 रुपए FD कर रहे हैं या Post Office के अंदर अप रिकरिंग कर रहे हैं अब आपको हर मेने 10,000 रुपए Post Office में डालना शुरू कर दिया अब आप उस पैसों को डालते जा रहे हैं, डालते जा रहे हैं, डालते जा रहे हैं, आपको passbook, bank वाले या post office वाले क्या देंगे बदले में, एक खाली passbook, आपने cash जाला, आपको मिली क्या, passbook, passbook के अंदर आपको entry मिलती रहेगी, कि आपके पैसे बढ़ रहे हैं, that's all, अब future में आपकी daughter के marriage हैं, और आपने bank में जाके, उसी passbook को वापिस दिया, और उस passbook के बंदले में, आपके accounts में, आपने cash withdraw किया, 60 lakh rupees, जो आपने डाला था, 10-10,000 करके 25 या 30 lakhs, उसके सामने आपको next 20 years के अंदर 60 lakh rupees withdraw हुए, तो friends, आपने marriage करने के लिए passbook तो नहीं दी, आपने cash ही देना पड़ा, आपने ऐसा तो नहीं किया कि एक passbook का एक page दे दू, और मेरा caterers वाले का bill हो जाए, नहीं friends, तो होता क्या है, हमेशा cash ही king होती है, passbooks, bank passbooks, FDs, ये सारी चीज़े एक खाली assets हैं, और ये assets कभी आपके dreams को fulfill नहीं करेंगी, dreams आपकी जो जरूरते हैं, उसको पूरा करने के लिए आपको हमेशा cash चाहिएगा, और that's why I called cash is the king, यानि आपको जब भी cash आपके पास आएगा, आपके हाथ में होगा, तभी आप राजा बन पाएंगे, और आपने dreams को पूरा कर पाएंगे, तब तक आ आप अलग-अलग asset class के अंदर investment करते हैं, और वो asset class आपको उस assets class के risk के इसाब से आपको grow of returns देती है, so never invest in one asset class, settle to different asset class and always make sure when you need the cash, how much you need the cash, so you become the king when you think the event in your family good to be have pen, जब भी आपके family में कोई event होने वाला है, आपके पास cash होनी जरूरी है, और तब वो cash आपकी asset class में से एक value बड़ी होके आएगी, तब ही आपको वो money, एक prestigious, enjoyable life आपको दे सकेगा, आपके dreams को fulfill कर सकेगा, अगर आपको मेरे short video पसंद आया हुआ है, तो जरूर इस channel को subscribe कीजिएगा, आपको और भी ज़्यादा financial knowledge चाहिए, तो आपके रहे channel के log on कर दीजिएगा, subscribe कर दीजिएगा, thank you friends